हेलो एवरीवन, देखिए अब नेक्स्ट करते हैं हम हाइड्रोलिक लिफ्ट। देखो ये एप्लीकेशन ही है पास्कल लॉ की, ठीक है। पास्कल लॉ क्योंकि क्या कहता था कि जो चेंज इन प्रेशर होता था आपका, ठीक है, वो हर जगह इक्वली ट्रांसमिट होगा, ये चीज़ आपको पता है, ठीक है, ये चीज़ हमने पढ़ी थी अभी पास्कल लॉ में, ठीक है। तो हाइड्रोलिक लिफ्ट में होगा क्या आपके पास कि जैसे यहाँ पर ये हमने एक अरेंजमेंट बनाया हुआ है जिसमें हमने ये दो सिलेंडर लिए हैं, एक सी वन सिलेंडर हो गया ये पूरा और एक ये सी टू सिलेंडर, ये पूरा यहाँ तक इस तरीके से आप समझ सकते हो, ठीक है। और इन दो सिलेंडर्स को हमने एक पाइप से कनेक्ट किया हुआ है और बीच में हमने ये हाइड्रोलिक फ्लूइड इसमें रखा हुआ है जो कि इनकम्प्रेसिबल है, ठीक है। तो इसमें होगा क्या, यहाँ पर यहाँ से आप चीज़ को यहाँ प्रेस करोगे, यानी कि प्रेशर दोगे यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ से जब पिस्टन थोड़ा नीचे आएगा ये, तो ये पानी क्या होगा, या पानी या जो भी हम फ्लूइड यहाँ डाल रहे हैं हाइड्रोलिक वाला, ये सारा फ्लूइड कहाँ जाएगा, अब थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर उठेगा, ठीक है। तो उसकी वजह से ये चीज़ ऊपर जाएगी और यहाँ पर कोई भी कार खड़ी है या कोई कुछ भी आपने रखा हुआ है बहुत ही हैवी चीज़, वो ऊपर जाएगी, ठीक है। लेकिन इस चीज़ को समझेंगे कि किस तरीके से ये चीज़ जा रही है तो समझ में आ गया, लेकिन कम फोर्स से यहाँ ज़्यादा फोर्स कैसे लगेगी, हम तो बहुत कम फोर्स लगाएंगे लेकिन यहाँ सामान बहुत ज़्यादा वाला उठ जाएगा, तो यानी कि फोर्स ज़्यादा लगेगी तभी वो उठेगा। और ये सब सिस्टम आपने देखा होगा, जैसे आपने देखा होगा जैसे जब पंचर हो जाती है गाड़ी, ठीक है, तो उसमें जैक लगा के उसे ऊपर करते हैं, तो आपने देखा होगा बाहर कि एक पैर से वो उसे ऐसे पुश पुश कर रहा होता है और गाड़ी ऐसे ऊपर उठ रही होती है, इतनी भारी गाड़ी, ठीक है। देखा है कभी? नहीं देखा तो देखना आप किसी पंचर वाली शॉप पे, उसके पास होगा वो हाइड्रोलिक, ठीक है, जो जैक बोलते हैं उसको, ठीक। और नहीं तो आपने देखा होगा जब गाड़ी वॉशिंग वगैरह के लिए जाती है तो देख रहे हो आप उसे खड़ा करते हैं और वो कैसे ऊपर चल जाती है आराम से, ठीक है। वो क्या है, हाइड्रोलिक लिफ्ट्स हैं। तो वहाँ सिस्टम क्या है, है तो वो इलेक्ट्रिक सिस्टम, ठीक है। तो वहाँ पर ये जो छोटी सी भी फोर्स होगी वो इलेक्ट्रिक उसकी वजह से लगेगी, ठीक है, और यहाँ से बड़ी फोर्स से वो ऊपर उठ जाता है। क्लियर है इतनी बात? तो देखो इस चीज़ को हम समझते हैं। देखो जब हमने कहा कि यहाँ पर हमने क्या किया, दो सिलेंडर लिए और उसको पाइप से कनेक्ट कर दिया और यहाँ फ्लूइड डाल दिया एक, ठीक है। तो यहाँ पर एरिया इस पिस्टन का स्मॉल ए लिया और इस वाले पिस्टन का एरिया हमने कितना ले लिया, कैपिटल ए ले लिया, या पिस्टन का कह लो या फिर हम किसका कहें, इस सिलेंडर का बोल दो, ठीक है ना। सिलेंडर में उतना ही पिस्टन हमने लगाया, ठीक है। क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है ना, जैसे इस तरीके से कोई चीज़ है आपके पास, ठीक है, तो क्रॉस सेक्शनल एरिया ये वाली चीज़ होगी, तो वो वाली बात है। तो यहाँ पर अगर ये राउंड में शेप में है तो राउंड शेप में एरिया मान लो, नहीं तो इस तरीके से मान लो जैसा ये आपके पास यहाँ बनाया हुआ है, ठीक है। तो ये क्रॉस सेक्शनल एरिया हो गया इस सिलेंडर का और ये cross sectional area capital A हो गया किसका, बड़े वाले सिलेंडर का, ठीक है। यही सब लिख भी रखा है कि हाइड्रोलिक लिफ्ट जो है वो क्या है, एप्लीकेशन है पास्कल लॉ की, and it is used to lift the heavy objects. It is a force multiplier, ये मैं अभी बताऊंगा कि कम फोर्स लगा के ज़्यादा फोर्स कैसे लगती है इधर ऊपर उठाने में, ठीक है। And it consist of two cylinder बता दिया मैंने, सी वन और सी टू, और जिनको कनेक्ट कर रखा है each other by a pipe, ये वाला पाइप से कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। The cylinders are fitted with air tight frictionless piston, ये जो सिलेंडर हैं आपके पास इनमें फिट किए हैं हमने फ्रिक्शनलेस पिस्टन और एयर टाइट है ये, ठीक है। Of the different cross sectional areas हैं, ऑब्वियसली बात है यहाँ पर आप स्मॉल ए ले रहे हो और यहाँ पर आप कैपिटल ए ले रहे हो, ठीक है।
And the cylinders and the pipe contain the incompressible liquid, ये हमने बता दिया, सिलेंडर हो गया ये और पाइप ये, इनमें क्या है हमारा इनकम्प्रेसिबल लिक्विड है, हाइड्रोलिक फ्लूइड्स हम कंसीडर कर सकते हैं, इसमें ऑयल होते हैं, ठीक है, हाइड्रोलिक ऑयल्स वो डलते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जब हमने कहा यहाँ पर जो प्रेशर लग रहा है वो कितना लग रहा है, स्मॉल एफ बाय ए लग रहा है, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। हम लिखते हैं यहाँ पर हियर प्रेशर, ठीक है, कितना लग रहा है हमारे पास, ये लग रहा है, जब हमने फोर्स इतनी दी, एफ फोर्स दी इतने एरिया पे, तो ये प्रेशर आ रहा है हमारा P1, ठीक है। अब यहाँ पर प्रेशर कौन सा लगेगा, P2 लगेगा, ठीक है, यहाँ प्रेशर कौन सा लगेगा, P2। लेकिन हमें पता है according to according to Pascal law pressure जो होगा वो इक्वल होगा P1 और P2। P2 यहाँ लग रहा है, क्लियर है, मैं यहाँ पर बना देता हूँ, यहाँ प्रेशर ये P1 लग रहा है और यहाँ पर ये जो प्रेशर लगेगा ये P2 लग रहा है, क्लियर है, बताओ कोई दिक्कत। तो ये P1 और P2 क्या रहेंगे हमारे पास, इक्वल रहेंगे according to the Pascal law. हमें पता है वो चीज़ क्या कि जितना आप प्रेशर चेंज करते हो, देखो जो पहले है प्रेशर वो तो है ही है, अब जो प्रेशर दे रहे हो वो चेंज इन प्रेशर है, तो जितना यहाँ चेंज कर रहे हो प्रेशर उतना ही यहाँ प्रेशर चेंज होगा। तो हम वही कंसीडर कर रहे हैं यहाँ पर कि जो पहले है वो प्रेशर कंसीडर नहीं कर रहे, जो अब यहाँ प्रेशर दिया वही प्रेशर यहाँ होगा, समझ रहे हो इतनी बात। तो वही बात है कि P1 equal to P two होगा, ये चीज़ आपकी क्लियर रहनी चाहिए, बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है। अब अगर ये चीज़ आपके समझ में आ गई तो यहाँ से देखो हमारे पास ये है एफ बाय ए और ये P2 का है हमारे पास फोर्स एफ और ये कैपिटल एरिया ए। अब यहाँ पर जो एफ निकलेगी वो कैसे निकलेगी, देखो ये एफ बाय ए और ये वाला मल्टीप्लाई हो जाएगा कैपिटल ए। तो ये देख रहे हो यहाँ पर ये क्या है, फोर्स मल्टीप्लायर है। फोर्स मल्टीप्लायर कैसे हो रहा है देखो, मैंने मान लो यहाँ पर जो फोर्स दी यहाँ पर इस पॉइंट पे वो मान लो हंड्रेड न्यूटन की दी, एफ दी हमने हंड्रेड की और स्मॉल ए मान लो टू है इफ, क्लियर है। और जो ये ए है ये वाला हमने बड़ा मान लिया एरिया, ठीक है, ये हमने फिफ्टी कंसीडर कर लिया। तो देखो यहाँ से एफ कितना आने वाला है, हंड्रेड अपॉन में टू इंटू में फिफ्टी, देखो ये आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी फाइव हंड्रेड न्यूटन। मतलब देख लो अब आपके पास ये हंड्रेड न्यूटन की आपने फोर्स दी, ठीक है, लेकिन यहाँ से कितनी फोर्स लग रही है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड न्यूटन की, बिकॉज प्रेशर तो सेम है, लेकिन यहाँ क्या होगी, फोर्स मल्टीप्लाई हो गई कितनी, ट्वेंटी फाइव टाइम्स, समझ रहे हो, twenty five times of this force यहाँ पर आ गई, तो यानी कि ये फोर्स मल्टीप्लायर है। कितना सही है, लगाई कम फोर्स और कितनी मिल रही है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड न्यूटन से ये ऊपर उठ जाएगी गाड़ी। बात आ रही है समझ में, बिल्कुल सिंपल सी है, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो रही होगी, ठीक है। दूसरा यही चीज़ हम कि यहाँ पर P1 और P2 कैसे इक्वल हैं ये भी हम देख सकते हैं यहाँ पर किस तरीके से। देखो जैसे मैंने कहा यहाँ पर ये मैं छोटा सा ही बनाता हूँ इस तरीके से, ये चीज़ समझ लो आप, ठीक है। यहाँ ये पिस्टन लगा हुआ है और यहाँ पर ये पिस्टन लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ ये ऑब्वियसली बात है फ्लूइड है, ठीक है, फ्लूइड है ये, ठीक। जब आपने यहाँ से फोर्स दी इसको तो ऑब्वियस बात है ये यहाँ आएगा, ठीक है, यहाँ आएगा ये जैसे पिस्टन, तो ये जो इतना जो यहाँ पर फ्लूइड था ये, ठीक है, तो ये क्या हुआ आपका, ये सारा फ्लूइड इधर आके यहाँ आएगा, मतलब कि ये वाला पार्ट जो है यहाँ चला जाएगा, ये मान मतलब आप समझ लो, ठीक है ना, ये क्योंकि ये तो इनकम्प्रेसिबल है, कंप्रेस तो होगा नहीं, तो ऑब्वियस बात है ये क्या हुआ, इसको फोर्स लगाएगा, ये ऊपर आ गया यहाँ पर, चीज़ समझ रहे हो। मतलब मान लो यहाँ से ये डिस्प्लेस्ड हुआ D1 और यहाँ से ये D2 displacement हुई इसकी। देखो ये सेम नहीं हो सकती बिकॉज यहाँ तो ज़्यादा नीचे जाएगा ये, और यहाँ पर ये ओपनिंग ज़्यादा है, तो ऑब्वियस बात है जो ये वॉल्यूम है, यहाँ मान लो आप वॉल्यूम दो लीटर है ये वाला वॉल्यूम, ठीक है, तो यहाँ पर भी ये वॉल्यूम क्या है दो लीटर ही है, लेकिन यहाँ ये छोटी ओपनिंग में पड़ा हुआ है, मतलब छोटे उसमें है, छोटा साइज़ है ना ये, तो ज़्यादा निकलेगा यहाँ से, और यहाँ ये बड़ा है तो यहाँ पर ये कम आएगा, दो लीटर में इतने में आएगा, तो ऑब्वियस बात है ये कम डिस्प्लेस्ड होगा, ये ज़्यादा डिस्प्लेस्ड होगा, ये बात है कहने की तो, ठीक है। तो ये डी वन है, ये डी टू है, और वॉल्यूम इनका क्या रहेगा हमारे पास यहाँ पर सेम ही रहेगा। क्लियर है, बताओ कोई दिक्कत इसमें। यहाँ पर हमने कहा इसका एरिया जो है ये वाला मान लो आप ए वन एरिया, और इस वाले का एरिया मान लो ए टू। क्लियर है बात, ठीक है। अब देखो एक चीज़ को समझो, जो वर्क यहाँ होगा उतना ही वर्क डन यहाँ होगा। वर्क डन सेम होता है, वर्क डन क्या होता है हमारा फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ मान लो ये एफ वन फोर्स लग रही है और यहाँ पर ये वाली फोर्स क्या लग रही है हमारी एफ टू लग रही है, तो ये F one into D one work done हो गया इधर का इक्वल टू ये वर्क डन इधर वाले के इक्वल होगा, क्योंकि देखो ना वर्क क्या रहेगा हमारा वो सेम हो रहा है, क्योंकि देखो ना एनर्जी क्या होती है ट्रांसमिट, वर्क क्या है एक एनर्जी, एनर्जी ट्रांसमिट होती है एक, एक प्लेस से दूसरे प्लेस, तो neither created nor destroyed but it can be transferred. तो यहाँ पर वर्क क्या रहेगा सेम रहेगा, तो यहाँ पर जो है फोर्स है एफ टू और जो डिस्प्लेसमेंट हो रही है वो हो रही है डी टू, ये चीज़ आ गई, इसको फर्स्ट मान लो, ठीक है। दूसरा यहाँ वॉल्यूम मैंने कहा इक्वल है, तो अगर वॉल्यूम इक्वल है यहाँ पर तो देखो एरिया इंटू में दिस डिस्प्लेसमेंट, देखो ये एरिया किसका है इतने पार्ट का है, ठीक है ना, जैसे मैं मान लूँ ये इस तरीके से ये है, ठीक है, ये एरिया तो इस पार्ट का है, ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट ये इस तरीके से हुई है, जैसे मान लो इसमें इस तरीके से मैं मान लूँ, ठीक है, एरिया इसका हो गया, ये वाला हो गया, और डिस्प्लेसमेंट ये हुई है, तो this area into this length क्या होगा वॉल्यूम होगा, बिकॉज अगर ये लेंथ है, ये ब्रेथ है और ये हाइट है तब भी वॉल्यूम होता है। तो यहाँ नीचे का एरिया में कंसीडर कर लिया, ऐसे मान लो लेंथ ब्रेथ, और ये हाइट किस में मान ली हमने, हाइट कंसीडर कर ली ये वाली, तो length into breadth into volume, तो लेंथ इंटू ब्रेथ एरिया और ये हाइट वॉल्यूम में जब हम लेंगे तो वॉल्यूम आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ पा रहे होंगे आप, ठीक है। तो यहाँ पर हम किस तरीके से कहेंगे कि वॉल्यूम सेम है इधर का भी और इधर का भी, तो ये ए वन इंटू में डी वन हो गया वॉल्यूम, और इधर वाला भी ये वॉल्यूम भी सेम है, ये क्या बनेगा हमारा ए टू इंटू में डी टू, इधर ये इतना डिस्प्लेस्ड हो रहा है तो एरिया ये वाला और ये डिस्प्लेस्ड हो रहा है जो ये, एक तरह से कहते हो ना लेंथ इंटू ब्रेथ एरिया में आ गई और ये डी टू क्या होगी हाइट होगी, इस तरीके से आप समझ सकते हो वॉल्यूम ठीक है, ये सेकंड आ गई, इनको डिवाइड करो वन बाय टू डिवाइड जब हम करेंगे तो देखो यहाँ से ये चीज़ समझ में आ रही है आपके, F one D one upon में A one D one, F two D two upon में ए टू डी टू। देखो जी दिखाई दे रहा है, दिख रहा है, ठीक है। डी वन से D one cancel, D two से D two, F one by A one क्या बना पी वन, और F two by A two क्या बना पी टू। तो यहाँ से भी आपको समझ में आ रहा है प्रेशर सेम है, ठीक है। लेकिन यहाँ से भी आप देख सकते हो ये एफ टू जब निकलेगी इधर वाली तो ये ए टू इधर जाएगा, तो क्या बन जाएगा ये आपके पास F two is equal to में एफ वन ए वन और ये ए टू इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये देख रहे हो आप फोर्स मल्टीप्लायर है ये, ठीक है ना, यहाँ एरिया ज़्यादा है, ये एरिया कम है, तो ये डिवाइड करके कुछ ना कुछ तो आएगा यहाँ से, और एफ वन से मल्टीप्लाई होगा तो फोर्स मल्टीप्लायर बन रहा है इस तरीके से। तो ये भी मैंने आपको बता दिया यहाँ पर कि किस तरीके से आप ये चीज़ भी प्रूफ कर सकते हो, जिसको करना होगा कर लेना, नहीं तो ये यहाँ तक भी सही है। हाइड्रोलिक लिफ्ट का कंसेप्ट बिल्कुल सिंपल है, पास्कल लॉ यहाँ पर लग रहा है। मेन बात यही है जो मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, बच्चे सोचते हैं कि हर एक पॉइंट पे शायद प्रेशर सेम होता है, ऐसा तो नहीं होता, वो तो हाइट के अकॉर्डिंग चेंज होता है। यहाँ पर वो जो बात कह रहा था वो क्या कह रहा था कि जो चेंज इन प्रेशर होता है वो सेम रहेगा हर जगह। तो यहाँ पर भी हम जो ये फोर्स लगा के जो प्रेशर आ रहा है, पहले ऑलरेडी कुछ ना कुछ प्रेशर है वो तो हम ले ही नहीं रहे हैं, कुछ भी था यहाँ अलग था यहाँ अलग था, ठीक है। हम बात करें जो अब हमने प्रेशर दिया वही प्रेशर यहाँ आएगा, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, यहाँ एरिया अगर बढ़ गया तो फोर्स बढ़ गई, ये सीधी सी बात है, ठीक है ना बात। तो ये चीज़ें आपने देखी होंगी, तभी तो वो क्या होता है जो हाइड्रोलिक जैक होता है वो पैर से ऐसे पुश कर रहा होता है उसको, और वो उधर से क्या हो रहा है अप हो रही होती है कार, तो आप तो जरा सी फोर्स लगा रहे हो, इतनी बड़ी कार उठ रही है अपने आप से। क्लियर इतनी बात? तो ये चीज़ें आपके समझ में आई होंगी कि क्या है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम करते हैं हाइड्रोलिक ब्रेक्स। क्लियर? ओके जी, थैंक यू।